हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ जिया और मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए अंडे की बहुत ही शानदार रेसिपी लेके आई हूँ। वीडियो को फुल वॉच करना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो ज़रा सा अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो चलिए फिर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो ये मैंने चार से पाँच उबले हुए अंडे लिए हैं। इसको मैंने गर्म पानी में कुकर के अंदर चार से पाँच सीटी लगवा ली है। अंडे को ठंडा होने के बाद इसको हम छील लेंगे और उसके बाद इसको हम चार भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो एक अंडे को हम चार भाग में काट लेते हैं। इस तरीके से मैंने सारे अंडों को काट लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे मसाला। मसालों में एक चम्मच मैंने लिया हल्दी पाउडर है, साथ में एक छोटा चम्मच लिया है कश्मीरी लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच लिया है धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच लिया है मैंने नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। सारे मसालों को हम इस तरीके से अंडे के अंदर अच्छे से मिला लेते हैं। तो आप इस तरीके से अंडे की सब्ज़ी बनाओगे तो यकीन मानिए आप अंगुलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाओगे, ये इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। प्याज और हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर को भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो टमाटर और प्याज को मैंने अंडे के अंदर डाल दिया है। इनको भी हम अंडों के अंदर साथ में ही मिक्स कर देते हैं। तो आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो ये देखिए सारे मसालों को मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब हम लेंगे कढ़ाई और इसके अंदर हम डा, डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। यहाँ पर मैंने मूंगफली का ऑयल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हो। तो तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। साथ में हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी अंडे की सब्जी के अंदर अगर आप डालोगे तो बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। साथ में इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। तो सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से भून लेते हैं। तो एक से डेढ़ मिनट तक मैंने मसालों को अच्छे से भून लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे अंडे, जो साथ में हमने इसके मसाला डाल लिया है। अब कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। तो गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है लो। तो अंडे और सारे मसाले इसके साथ में मैंने डाल दिए हैं। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है और दो से तीन मिनट तक इसको हम इस तरीके से खुला ही पकाएँगे। तो सारे मसालों को तेल के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। तो एक से डेढ़ मिनट तक मैंने इस तरीके से अंडों को खुला ही पका लिया है। अब इसको हम तीन से चार मिनट तक ढक के पकाएँगे। बीच बीच में इसको हम चेक करते रहेंगे।
तो ये देखिए, तीन से चार मिनट तक मैंने पका लिया है। तो सब्ज़ी लगभग हमारी पक चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी हमें उसी प्लेट के अंदर डालना है जिसके अंदर मैंने मसाले और अंडे मिलाए हैं। तो एक गिलास मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। तो एक गिलास पानी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं और इसको ढक के फिर से तीन से चार मिनट तक और पकाएँगे। तो आप इसी तरीके से सब्ज़ी बनाओगे तो यकीन मानिए आप उंगलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाओगे। ये अंडे की सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है। तो फाइनली सब्ज़ी बन के हमारी तैयार है। अंडे की सब्ज़ी पकने में लगभग नौ से दस मिनट लगे हैं। तो आप देख सकते हो दिखने में कितनी अच्छी लग रही है, उतनी ही अंडे की सब्ज़ी ये खाने में भी टेस्टी है। तो आप अपने घर पर इस तरीके से अंडे की सब्ज़ी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसको चावल के साथ भी खा सकते हो, पराठे रोटी के साथ खा सकते हो। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आज की रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो फाइनली अंडे की रेसिपी सब्जी बनके हमारी तैयार है। आप इसको अंडा कैरी भी बोल सकते हो, अंडे की तरी वाली सब्जी भी बोल सकते हो। तो इसको मैंने निकाल लिया है बाउल में और गर्मा गर्म अंडे केरी की सब्जी हमारी तैयार है।